गुड मॉर्णिंग टुवाल आप यूँ यूपी कैटिट की तैयारी करने वाले एग्री कल्चर गुरुप के सभी विद्धार्चियों का हमारे ओनलाइन प्लेट्वर्म पर स्वागत हैं बच्चों कल हम लोगों ने जो है धातांक के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रेशन्स जो यूपी कैटिट में आचुके थे उनका हम लोगों ने अधियन किया था और हमने वजाया था कि जो अगला लेक्चर हमारा होगा वो लागुगारत पर होगा लौगर्थ्म पर होगा तो आज बच्चों हम लोग इस लेक्चर में लौग के बारे में जानेंगे और लौग से सम्मंदित कुछ महत्पूर सुत्रों को याद करने का प्रयास करेंगे तो बच्चों सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है तो सबसे पहले घातांक के बारे समस्ते हैं जैसे हमने घातांक यह उसी तरीके से लिख रहे हैं जैसे कि आप लोग ज्यानते हो दो की घाथ थीं का मतलब होता 8 उसी तरीके से हमने मान लिया कोई भी संख्या ए उसकी घाथ याक्स मतलब एक्स बहुत करा सुरा किया गया है तो यह कितना मद प्राप्त हुआ है एक्स वन प्राप्त हुआ है लियर क्यां और अबर सब्सक्राइब ballad मैं जा यह को बोलते है एक्सक्ता मतलब होता है घंद को अधार में तो ध्यान डखिएगा इसे लगुगाने की रूप में कैसे लिखेंगे इसको और लॉग रूप में लिखना है तो लिखते हैं लॉग और यहां पर जो वैलू है जो संख्या है वो यहां लिखेंगे log n, जो आधार यहां है, वही आधार यहां पर लिखा जाता है, log n base a बराबर जो पावर है वो आ जाता है, log n base a बराबर क्या हो जाएगा, यक्स हो जाएगा, तो यदि a की पावर x बराबर n, इसे कहते हैं घातान की रूप, इसे क्या बोलते हैं, ये घातान की रूप में लिखा हुआ है, exponential form में लिखा हुआ है, इसे हम लोग अगर log रूप में लिखना चाहें, तो log n base a बराबर क्या होगा, x होगा, कैसे इसको याद रखेंगे, जैस और जो आधार यहां है, वही आधार यहां पर लिखो, तो base a हो जाएगा, और जो घात यहां पर चड़ी है, वो बराबर में लिखा हुआ है, जैसे कुदार्ण लिखते हैं, मालोग घातान की रूप लिखा हुआ है, 2 की power 3, बराबर 8, ये घातान की रूप है, अगर इसका लागुगर की रूप लिखना हो, लागुगर की रूप, लागुगर की रूप, लागुगर की रूप, लागुगर की रूप, लागुगर की रूप में खौम अगर लिखना हो, तो क्या लिखनेंगे बच्चों, लाग, यहां पर लिखा 8, लिखेंगे 8, आधार कितना है, तू त्या आधार तू लिखेंगे बराबर आंसर के आएगा 3 इसका मतलब लाग 8 बेस 2 बेस मतलब आधार लाग 8 आधार 2 बराबर कितना होगा 3 हो जाएगा तो 2 की पावर 3 बराबर 8 तो लाग 8 बेस 2 बराबर कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा तो यह आपका घातान की रूप ह और नीचे तो लिखा है ये लगू गारे किये हूँ